हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। मुश्किलों की मझधार में नौका का सवार, बोट राइड से सोरेन का क्या है संदेश। झारखंड में चल रहे सियासी संकट को लेकर शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास पर महागठबंधन के विधायकों की बैठक हुई। बैठक के बाद शनिवार को तीन बसों में सवार होकर किसी अज्ञात गंतव्य के लिए रवाना होते देखे गए। इसके बाद लतरातू डैम पहुंचे मुख्यमंत्री और विधायकों ने बोटिंग का लुत्फ उठाया। माना जा रहा है कि सीएम हेमंत सोरेन इस वक्त मुश्किलों की मझधार से जूझ रहे हैं। माना जा रहा है कि सीएम हेमंत सोरेन इस वक्त मुश्किलों की मझधार से गुजर रहे हैं, लेकिन इस वोट राइड से उन्होंने विपक्षियों को अपनी मजबूती का संदेश दिया है। एक नेता ने बताया था कि अगर जरूरत पड़ी तो सभी सत्तारूढ़ विधायकों को एक ही गंतव्य पर भेजा जाएगा। सभी विधायक अपना सामान लेकर मुख्यमंत्री आवास पर महत्वपूर्ण बैठक में शामिल होने आए थे। हेमंत की पराजय या भाजपा हो जाए, झारखंड के बरहेट में विधानसभा उपचुनाव तय। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता रद्द होने के बाद राजनीतिक परिस्थितियां जो भी आए, सभी परिस्थितियों में बरहेट विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना तय है। राज्य में पांचवी विधानसभा के गठन के बाद यह चौथा उपचुनाव होगा। इस कार्यकाल में अब तक तीन उपचुनाव दुमका, बेरमो तथा मांडर सीट पर हो चुके हैं। सदस्यता खत्म होने के बाद हेमंत सोरेन दोबारा विधायक दल का नेता चुनकर सरकार बनाने का दावा करते हैं तथा राज्यपाल उन्हें सरकार बनाने का न्योता देते हैं, तो भी उन्हें छह माह के भीतर चुनाव जीतकर दोबारा सदस्यता प्राप्त करनी होगी। चूंकि भारत निर्वाचन आयोग ने हेमंत सोरेन को चुनाव लड़ने पर डिबार करने की अनुशंसा नहीं की है, इसलिए वे स्वयं बरहेट विधानसभा से उपचुनाव लड़ सकते हैं। यदि उनकी जगह पिता शिबू सोरेन, पत्नी कल्पना सोरेन या किसी अन्य को विधायक दल का नेता चुनकर यूपीए सरकार बनाने में सफलता होता है तो संबंधित नेता को छह माह के भीतर विधानसभा चुनाव जीतना होगा। पूरी संभावना है कि दोनों परिस्थितियों में बरहेट में होने वाले उपचुनाव में ही सदस्यता प्राप्त करने का प्रयास किया जाएगा। यदि इन दोनों संभावनाओं से इतर राज्य में राजनीतिक उलट-पुलट होता है या राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो भी दोनों परिस्थितियों में वहां उपचुनाव होगा। आज झारखंड में होगी भारी बारिश, जाने कैसा रहेगा आपके शहर का मौसम। झारखंड में एक हिस्से में आज रविवार को भारी वर्षा होगी। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र ने शनिवार को यह जानकारी दी है। मौसम केंद्र की चेतावनी में कहा गया है कि झारखंड के उत्तरी भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा होगी। मौसम केंद्र ने कहा है कि रविवार को राज्य के उत्तरी भाग स्थित संताल परगना, देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ तथा साहिबगंज में कहीं-कहीं भारी वर्षा हो सकती है। दो सितंबर तक कहीं-कहीं हल्की बारिश होने का पूर्वानुमान मौसम केंद्र ने जारी किया है। कहा है कि शनिवार को पूरे राज्य में मानसून थोड़ा कमजोर था, इस कारण कहीं-कहीं हल्की बारिश हुई। तीस अगस्त के बाद मानसून के फिर कमजोर होने की उम्मीद है। मौसम केंद्र ने कहा है कि अट्ठाईस अगस्त यानी रविवार को राज्य में कहीं-कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा हो सकती है। इस दौरान मेघा गरजेंगे और कुछ जगहों पर वज्रपात भी हो सकता है। ऐसे में लोगों को सावधान रहने के लिए कहा गया है। किसानों को सलाह दी गई है कि मौसम सामान्य होने पर ही खेतों में जाएं।
झारखंड बोर्ड आठवीं रिजल्ट घोषित, नब्बे दशमलव तैंतीस फीसदी स्टूडेंट्स पास। झारखंड बोर्ड आठवीं परीक्षा परिणामों का इंतजार खत्म हो चुका है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने शनिवार को कक्षा आठवीं का परिणाम घोषित कर दिया है। मीडिया खबरों के अनुसार नतीजों की घोषणा आधिकारिक वेबसाइट जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर की गई है। अब ऐसे में जो भी छात्र छात्राएं इस परीक्षा में शामिल हुए थे वे पोर्टल पर जाकर नतीजे चेक कर सकते हैं। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से आयोजित जैक कक्षा आठवीं परीक्षा दो हज़ार बाईस में कुल पाँच लाख दो हज़ार सात सौ सत्तावन छात्र उपस्थित हुए थे। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस परीक्षा में से चार लाख चौवन हजार एक सौ छियालीस छात्रों को उत्तीर्ण घोषित किया गया है। इस आधार पर इस परीक्षा में कुल पास प्रतिशत नब्बे दशमलव तैंतीस प्रतिशत दर्ज किया गया है। बता दें कि इससे पहले छब्बीस अगस्त को झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कक्षा नौवीं का परिणाम घोषित किया था। जैक नौवीं के परिणाम का कुल उत्तीर्ण प्रतिशत बानवे दशमलव सत्ताईस प्रतिशत था। वहीं अगले सप्ताह ग्यारहवीं का रिजल्ट जारी होने की उम्मीद है। गणेश महतो शहादत दिवस, झारखंड में सियासी संकट के बीच हेमंत सोरेन सरकार पर क्या बोले मंत्री जगरनाथ महतो। झारखंड के बोकारो जिले के भंडारीदाह में शनिवार को शहीद गणेश महतो के शहादत दिवस का आयोजन किया गया। इस समारोह में भाग लेने झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो हेलीकॉप्टर से पहुंचे। उन्होंने गणेश महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और आगे भी रहेंगे। भाजपा द्वारा सरकार को अस्थिर करने की साजिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि यूपीए गठबंधन के विधायक एकजुट हैं, सरकार को कहीं से कोई खतरा नहीं है। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शनिवार को बोकारो जिले के भंडारीदाह में पत्रकारों से बातचीत के क्रम में कहा है कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और आगे भी रहेंगे। भाजपा आदिवासी मूलवासी विरोधी है। भाजपा कभी नहीं चाहती है कि आदिवासी मूलवासी का यहाँ राज चले। भाजपा द्वारा सरकार को अस्थिर करने की साजिश की जा रही है। उन्होंने कहा है कि यूपीए गठबंधन के विधायक एकजुट हैं। मंडियों में भी प्याज की कीमत बढ़ गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। झारखंड में झाड़ फूक की आड़ में तांत्रिक की घिनौनी हरकत, नाबालिग दिव्यांग हुई गर्भवती, पुलिस ने भेजा जेल। गुमला जिले के भरनो प्रखंड में नाबालिग दिव्यांग के साथ झाड़ फूक कर इलाज करने के नाम पर तांत्रिक मसान बाबा ने दुष्कर्म किया। पुलिस ने शनिवार को आरोपी तांत्रिक मसान बाबा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बताया जा रहा है कि ये आरोपी पीड़िता के घर जनवरी माह से ही आ रहा था और तांत्रिक क्रिया से इलाज करने के बहाने नाबालिग से दुष्कर्म कर रहा था। इतना ही नहीं, इसने पीड़िता के परिजनों से पच्चीस हजार रुपए की ठगी भी की है। इसने गांव के अन्य लोगों से भी ठगी की है। पुलिस ने उसे हजारीबाग के इचाक से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने बताया कि हजारीबाग जिले के इचाक के रहने वाले तांत्रिक संजय विश्वकर्मा उर्फ मसान बाबा द्वारा भरनो थाना क्षेत्र की एक नाबालिग दिव्यांग को झाड़ फूक करने के दौरान अपनी हवस का शिकार बनाया गया। इससे पीड़िता गर्भवती हो गई। आरोपी अपने आप को मसान बाबा कहता है। यह आरोपी पीड़िता के घर जनवरी माह से ही आ रहा था और तांत्रिक क्रिया से इलाज करने के बहाने दुष्कर्म कर रहा था।
झारखंड में सियासी संकट, आज फिर घूमने जाएंगे झारखंड के विधायक हेमंत सोरेन, बोले अफवाहों पर ध्यान ना दे। झारखंड में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन समेत सत्ताधारी गठबंधन के सभी विधायक शनिवार को खूंटी के लतरातू डैम से घूमकर शाम को रांची लौट आए। खबर है कि आज रविवार को विधायकों को फिर किसी और जगह की सैर कराई जा सकती है। इससे पहले मुख्यमंत्री ने विधायकों की बैठक में कहा है कि हमें कोई छत्तीसगढ़ भेज रहा है तो कोई बंगाल भेज रहा है, हमें एकजुट रहना है, अफवाहों पर ध्यान ना दें। भाजपा से किसी एक दल को नहीं बल्कि लोकतंत्र को खतरा, अविनाश पांडे। हेमंत सरकार को लेकर प्रदेश में सियासी हलचल के बीच कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे शनिवार शाम सात बज के पचास मिनट पर रांची पहुंचे। उन्होंने कहा कि अगर हेमंत सरकार को बचाने के लिए फ्लोर टेस्ट की जरूरत पड़ी तो कोलकाता में फंसे तीनों विधायकों को वापस रांची लाएंगे। एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत की और सीधे मोराबादी स्थित गेस्ट हाउस पहुंचे। अविनाश पांडे ने यहां कांग्रेस विधायक दल की बैठक की अध्यक्षता की। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, सांसद गीता कोड़ा सहित पार्टी के विधायक उपस्थित थे। बैठक से पहले मीडिया से बातचीत में अविनाश पांडे ने कहा है कि आज जो स्थिति भाजपा ने बना दी है उससे किसी एक पार्टी को नहीं बल्कि देश के लोकतंत्र को खतरा है। उन्होंने मीडिया को स्पष्ट तौर पर बताया कि हेमंत सरकार के वर्तमान और भविष्य को लेकर कोई शंका नहीं है, सरकार अपना पूरा कार्यकाल पूरा करेगी। प्रदेश प्रभारी ने कहा है कि कांग्रेस, झामुमो और राजद गठबंधन सरकार को जनता का पूरा विश्वास मिला हुआ है। सरकार अपना पाँच साल का पूरा कार्यकाल पूरा करेगी, हम जनता की सेवा करेंगे। जमशेदपुर में ब्राउन शुगर के साथ एक गिरफ्तार, दो फरार। सिदगोड़ा पुलिस ने नौ पुड़िया ब्राउन शुगर के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है, जबकि दो फरार हो गए। थाना प्रभारी रंजित कुमार ने बताया है कि भुइयांडीह क्षेत्र में ब्राउन शुगर बेचने की सूचना पर छापेमारी की गई थी। एक युवक पुलिस को देखकर भागने लगा तो टीम ने दौड़ाकर दबोच लिया। उसके पास से नौ पुड़िया ब्राउन शुगर बरामद हुआ है। पूछताछ में उसने अन्य साथियों का नाम बताया है। गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। झारखंड में पढ़ने के लिए घर से स्कूल निकले कक्षा छह के छात्र की तालाब में डूबने से मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले में स्कूल में पढ़ने के लिए घर से निकले एक छात्र की शनिवार को मुफस्सिल थाना क्षेत्र के खप्परसाई जाने वाली बाईपास सड़क किनारे गड्ढानुमा तालाब में डूबने से मौत हो गई। इस घटना की खबर मिलने पर स्कूल प्रबंधन और उसके परिजन मौके पर पहुंचे और छात्र को पानी से बाहर निकाला, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। परिजन सुबह नौ बजे बच्चे को सदर अस्पताल लेकर इलाज के लिए पहुंचे, लेकिन डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अस्पताल में हंगामा करने पर पुलिस को बुलानी पड़ी। बाद में परिजन शव को घर ले गए। मृतक अविनाश पोदार तेरह वर्षीय नगरपालिका आदर्श मध्य विद्यालय चाईबासा के कक्षा छठवीं का छात्र था। पारसनाथ पहाड़ की तलहटी में भाजपा का तीन दिवसीय प्रदेश स्तरीय प्रशिक्षण शुरू।
पार्टी के दिग्गज जुटे। झारखंड के गिरिडीह जिले में भाजपा का तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर शनिवार से शुरू हो गया। तीर्थ क्षेत्र पारसनाथ पहाड़ की तलहटी में स्थित मधुबन में एक आलीशान भवन में शनिवार सुबह दस बजे प्रशिक्षण सत्र की शुरुआत हुई। प्रदेश स्तर पर पार्टी के यह दूसरा प्रशिक्षण शिविर है। कार्यक्रम में राज्य भर से भाजपा नेता और कार्यकर्ता पहुंचे हैं। शनिवार से शुरू हुए इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए शुक्रवार की शाम से पार्टी नेताओं का जुटान शुरू हो गया था। राष्ट्रीय संगठन महामंत्री सह झारखंड के प्रभारी दिलीप सेकिया, झारखंड के संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दिनेशानंद गोस्वामी, प्रशिक्षण प्रमुख मनोज कुमार सिंह ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर इस सत्र का उद्घाटन किया। शारदा माइका माइंस पर वर्चस्व को लेकर जुटे अपराधी, हथियार के साथ तीन गिरफ्तार। पुलिस ने कोडरमा के सीमावर्ती बिहार के नवादा जिले के रजौली थाना क्षेत्र अंतर्गत पड़ने वाले शारदा माइका माइंस में अवैध खनन को लेकर वर्चस्व बनाने के लिए घटना को अंजाम देने की रणनीति तैयार कर रहे तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार अपराधियों में डोमचांच थाना क्षेत्र अंतर्गत सपही चौधरी टोला निवासी राजू यादव बयालीस वर्षीय पिता चुरामन यादव, किशोर यादव चालीस वर्षीय पिता बद्री यादव, ढोड़ाकोला चिलंगिया निवासी फिरोज अंसारी इकतालीस वर्षीय पिता अब्दुल रज्जाक शामिल हैं। इनके पास से एक कार्बाइन, दो जो है नौ एम एम पिस्तौल, एक सात दशमलव छः पाँच एम एम पिस्तौल, एक देसी कट्टा, सत्रह जिंदा कारतूस व एक सात दशमलव छः पाँच एम एम की पिस्तौल की मैगजीन बरामद की गई है। ये जानकारी पुलिस अधीक्षक कुमार गौरव ने शनिवार को अपने कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में दी है। धनबाद के बागमारा में गैस रिसाव इलाके में दहशत का माहौल। कतरास इलाके के छाताबाद के पास शनिवार को अचानक गैस रिसाव होने लगा। इससे इलाके में दहशत के साथ साथ हड़कंप मचा है। गैस रिसाव की जानकारी मिलने के बाद कांग्रेस नेता, पार्षद प्रतिनिधि सहित दर्जनों की संख्या में ग्रामीण की भीड़ जुट गई। ग्रामीणों ने गैस रिसाव की सूचना बीसीसीएल प्रबंधन को दी, लेकिन बीसीसीएल प्रबंधन की ओर से कोई कार्रवाई नहीं की गई। ग्रामीणों की सूचना पर बीसीसीएल प्रबंधन के कोई अधिकारी घटनास्थल पर नहीं पहुंचे हैं। इससे ग्रामीणों में आक्रोश है। गैस रिसाव धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। पुलिस ने नक्सली संगठन टीपीसी के नाम पर मोबाइल पर रंगदारी और लेवी की मांग करने वाले दो अपराधियों को दबोचा। बड़ी खबर रांची से, जहां खलारी कोयलांचल क्षेत्र के पीपरवार क्षेत्र में प्रतिबंधित नक्सली संगठन टीपीसी के नाम पर कोयला ट्रांसपोर्ट कंपनी और कोयला व्यवसायियों को मोबाइल फोन पर धमकी देकर रंगदारी और लेवी के मोटी रकम की मांग करने वाले दो अपराधियों को पीपरवार पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर गिरफ्तार किया है। नक्सली संगठन के नाम पर कोयला ट्रांसपोर्ट और कोयला व्यवसायी को धमकी दिए जाने की सूचना मिलने के बाद चतरा पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन के निर्देश पर टंडवा एसडीपीओ शंभू कुमार सिंह के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। एसपी के द्वारा गठित टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर पीपरवार थाना क्षेत्र के जंगल के निकट से दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में समरित गंजू उर्फ मलिंगा और सिद्धेश्वर कुमार गुप्ता उर्फ सिद्धू के नाम शामिल हैं। पुलिस की गिरफ्त में आए दोनों अपराधी रामगढ़ जिला के रहने वाले हैं।
झारखंड में सड़क हादसा, बाइक में पेट्रोल भरवाकर घर लौट रहे युवक की ट्रक के रौंदने से मौत। रामगढ़ बोकारो मार्ग की भेड़ा नदी पुल तोयर के समीप शनिवार को एलपी ट्रक की चपेट में आने से तोयर गांव निवासी अनुज करमाली बत्तीस वर्षीय की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने पहुंचकर मुआवजे की मांग को लेकर आधा घंटा तक सड़क को जाम कर दिया। थाना प्रभारी मनीष कुमार एवं मुखिया प्यारेलाल महतो सहित कई गण्यमान्य लोगों ने पहुंचकर लोगों को समझाया बुझाया। सरकारी प्रावधान के मुताबिक मुआवजा दिए जाने के आश्वासन के बाद सड़क जाम हटा। बताया जा रहा है कि मृतक बाइक में पेट्रोल भरवाकर घर लौट रहा था, इसी दौरान यह हादसा हो गया। ग्यारह हजार वोल्ट की बिजली तार की चपेट में आने से सफाईकर्मी की मौत, 20 लाख रुपए मुआवजे की मांग। हजारीबाग नगर निगम के वार्ड नंबर 36 के सफाईकर्मी आनंद कुमार राम की मौत मासी पीढ़ी पंचशील मोहल्ले में सफाई करने के दौरान बिजली का करंट लगने से हो गई। सफाई कर्मियों ने कहा कि एक ही सनशाइन हॉस्पिटल के संचालक ने जबरन झाड़ी सफाई जो है करने का दबाव बनाया। इसके बाद सफाईकर्मी आनंद बाउंड्री पर चढ़कर झाड़ी काटने लगा। इसी क्रम में सफाईकर्मी ग्यारह हजार वोल्ट के बिजली तार के चपेट में आ गया, इससे उसकी मौत हो गई। इसकी सूचना मिलते ही निगम के सभी सफाईकर्मी घटनास्थल पर पहुंच गए। नगर निगम के महापौर रोशनी तिर्की और वार्ड छत्तीस के पार्षद प्रतिनिधि अविनाश कुमार यादव समेत कई लोग पहुंचे। वार्ड के सभी जो है जमादारों व सफाई कर्मियों ने शव का पोस्टमार्टम कराकर अस्पताल के मुख्य गेट पर रखकर हॉस्पिटल संचालक व डॉक्टर अर्जुन कुमार पर सफाई कर्मी पर जबरन दबाव बनाकर काम करने का आरोप लगाया। हॉस्पिटल संचालक के दबाव देने के कारण सफाईकर्मी को करंट लगा, जिससे जो है सफाईकर्मी की मौत हो गई। मृतक सफाईकर्मी के परिजनों के लिए हॉस्पिटल संचालक से बीस लाख रुपए मुआवजे की मांग की गई है। स्कूलों में वर्षों से जमे शिक्षकों का होगा तबादला। पूर्वी सिंहभूम के सरकारी प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में वर्षों से जमे शिक्षकों का एकमुश्त तबादला किया जाएगा। इसके लिए जिला शिक्षक अधीक्षक निशु कुमारी ने जिले के सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों को पत्र लिखा है। हजारीबाग में कार से 24 किलोग्राम गांजा बरामद, तीन गिरफ्तार। बरही पुलिस ने शनिवार को भारी मात्रा में गांजा बरामद किया है। इस मामले में पुलिस ने तीन गांजा तस्करों को गिरफ्तार किया है। गांजा एक कार से उत्तर प्रदेश ले जाया जा रहा था। पुलिस ने गया रोड ओवरब्रिज के पास कार की तलाशी ली तो उसमें गांजा मिला। पुलिस ने कार को जब्त कर लिया है। जब्त किए वाहन से चौबीस दशमलव पाँच किलोग्राम गांजा, दो मोबाइल और एक नंबर प्लेट बरामद किया है। एसडीपीओ नाजिर अख्तर ने बताया है कि एसपी की सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की गई है। राजनगर में अनियंत्रित ट्रेलर गिरा पुलिया के नीचे, 24 घंटे बाद जमशेदपुर के चालक का शव बरामद। सरायकेला खरसावां जिले के राजनगर में हाता चाईबासा मुख्य मार्ग एनएच 220 पर रिलायंस पेट्रोल पंप के समीप मुरुमडी पुलिया पर शुक्रवार सुबह एक ट्रेलर अनियंत्रित होकर नदी में गिर गया। घटना के 24 घंटे बाद लापता ट्रेलर चालक का शव पुलिस ने नदी से बरामद किया है। मृतक ट्रेलर चालक की पहचान जमशेदपुर के न्यू बारीडी फौजा सिंह बागान निवासी गुरदीप सिंह 26 वर्षीय पिता जसवीर सिंह के रूप में की गई है। शुक्रवार को टाटा से चाईबासा की ओर जाने के क्रम में ट्रेलर मरुमडी पुलिया पर अनियंत्रित होकर नदी में गिर गई थी।
रांची विश्वविद्यालय में 9 सितंबर तक मिलेगा एमए मानवाधिकार में नामांकन फॉर्म। रांची विश्वविद्यालय के एमए मानवाधिकार में नामांकन के लिए फॉर्म जारी कर दिया गया है। यह नामांकन 2022-24 सत्र के लिए किया जाएगा। नामांकन के लिए फॉर्म 2 सितंबर तक मिलेगा। नामांकन रांची विश्वविद्यालय के समाजशास्त्र विभाग में होगा। नामांकन के लिए किसी भी विषय में स्नातक में 45% से पास होना जरूरी है। नामांकन फॉर्म सामान्य वर्ग और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये, वही अनुसूचित जनजाति व अनुसूचित जाति के लिए चार सौ रुपये लगेंगे। जमशेदपुर में डीसी ऑफिस के मोबाइल टावर का केबल काट ले गए चोर। डीसी ऑफिस की सुरक्षा पर भी सवाल उठ रहे हैं। डीसी ऑफिस परिसर में स्थित मोबाइल टावर का 40 फीट लंबा तांबा का केबल चोर काट कर ले गए। यह घटना 24 अगस्त की देर रात की है। सिग्नल डाउन होने की शिकायत के बाद गुरुवार को बीएसएनएल की टीम वहां जांच करने पहुंची तो इसका खुलासा हुआ। शुक्रवार को बीएसएनएल के एक इंजीनियर ने इस मामले की लिखित शिकायत बिष्टुपुर थाने में की। केबल चोरी होने से डीसी ऑफिस समेत पूरे पुराना कोर्ट परिसर में सिग्नल की समस्या हुई, परंतु सीमावर्ती दूसरे टावर की फ्रीक्वेंसी को बढ़ाकर तत्काल इस समस्या का समाधान किया गया। हजारीबाग के चौपारण में पोड़ा कोयला लदा दो वाहन जब्त, दो को जेल। पुलिस ने शनिवार को अवैध पोड़ा कोयला लदे दो वाहनों समेत दो चालकों को गिरफ्तार किया है। चौपारण थाना प्रभारी शंभू नंद ईश्वर के आदेशानुसार चोरदाहा चेक पोस्ट प्रभारी एसआई तरुण बाखला ने कार्रवाई की है और पोड़ा कोयला जब्त किया है। थाना प्रभारी ने बताया है कि हजारीबाग एसपी के आदेश पर यह कार्रवाई की गई है। सूचना मिली थी कि छोटे वाहनों से अवैध कोयला बिहार ले जाया जा रहा है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।